हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, मैं pkmishra आप लोगों का LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, हम लोगों ने पिछले पिछले वीडियो में पढ़ा लैंड एज अ रिसोर्स। आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं soil as a resource. Basically देखिए, ये चैप्टर डेवलप कैसे हुआ है। पहले हम लोगों ने रिसोर्सेज देखें और फिर हम लोगों ने देखा कि रिसोर्सेज डेवलपमेंट में कैसे हेल्प करते हैं, रिसोर्सेज के टाइप्स देखें, ढेर सारी चीज़ें देखें। बेसिकली रिसोर्सेज के दो एग्जाम्पल पे हम लोग इस चैप्टर में स्टडी कर रहे हैं। हमने land as a resource study कर ली है। अब हम इस चैप्टर का last topic soil as a resource आज पढ़ने वाले हैं। सो, दोस्तों, सबसे पहले सवाल दिमाग में आता है यार कि लैंड एंड सॉइल में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है आप लोगों को। बेसिकली आप लोग ऐसे समझ लीजिए कि the upper most layer of the land is soil and soil is that layer where you know we grow plants and ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं। इसीलिए सॉइल को लिविंग सिस्टम भी कहा जाता है। आइए देखते हैं आज के इस वीडियो में हम लोग सॉइल के बारे में क्या-क्या जानने वाले हैं। एंड सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि सॉइल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। जैसे हम लोगों ने लैंड वाले टॉपिक में पढ़ा था कि लैंड हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, उसी तरीके से सॉइल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, आइए देखते हैं। So importance of soil. Soil is the most important renewable natural resource. अब आप लोग कहेंगे सर सॉइल रिन्यूएबल है? जी हाँ, बिल्कुल सॉइल रिन्यूएबल है, क्योंकि बट जो सॉइल की नेचुरल कैपेसिटी है इसको रिवाइव करने की या रिन्यू करने की वो बहुत स्लो होती है, राइट। अब सॉइल रिन्यूएबल कैसे है? सपोज किसी पर्टिकुलर प्लॉट ऑफ लैंड यानी जिस पे हम क्रॉप ग्रो करते हैं, कभी-कभी आपने देखा होगा कि फैलो लैंड का कॉन्सेप्ट अब यहाँ पे हम लोग समझ सकते हैं। फैलो लैंड कभी-कभी इसलिए भी उसको हम एज अ फैलो है, जो करंट फैलो है उसको इसलिए भी छोड़ते हैं। सपोज हमने खारिफ की क्रॉप ले ली, एक तो हम लोगों ने ये देखा था कि इरिगेशन की फैसिलिटी नहीं होती है इसलिए छोड़ते हैं। कभी-कभी ये भी होता है इरिगेशन की फैसिलिटी है बट सॉइल अपनी फर्टिलिटी को रीगेन कर ले, इसलिए भी हम उसको current as a current fallow छोड़ते हैं, सो that soil अपनी फर्टिलिटी फर्टिलिटी को रीगेन कर ले, राइट। तो सॉइल अपनी फर्टिलिटी को रीगेन कैसे करती है? जैसे हम लोग उसमें मैन्योर ऐड करते हैं, डंग, काउ बेफलो डंग, एंड उसमें हम जो डेड प्लांट्स होते हैं या जो डेड ट्रीज होते हैं वो डिकम्पोज हो जाते हैं। और सॉइल को ताकत देने के लिए, सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए ही तो हम लोग फर्टिलाइजर का भी इस्तेमाल करते हैं। हालांकि वो केमिकल हो गया, नेचुरली तरीके से सॉइल अपने आपको ढेर सारे ह्यूमस होते हैं, अर्थवॉर्म, अर्थवर्म्स होते हैं, वो क्या करते हैं सॉइल को, और ढेर सारे अदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सॉइल को नेचुरल तरीके से रिन्यू करने का काम करते रहते हैं। सो पहला इंपॉर्टेंस ये हो गया। दूसरा इंपॉर्टेंस हमारा है soil is the medium of plant growth. हम सॉइल पे ही तो प्लांट ग्रो करते हैं, क्रॉप ग्रो करते हैं, right. And supports different types of living organisms. जैसे हम लोगों ने अभी अर्थवर्म देखा, अर्थवर्म तो हमें सॉइल पे दिख जाती है, बट ढेर सारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं सॉइल में जो हमें नेकेड आई से दिखते नहीं, राइट। थर्ड देखते हैं, ये आ गया टॉपिक सॉइल। ये देखिए point, soil is a living system. Soil living system कैसे है, मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं कि सॉइल के सरफेस के ऊपर जितने लिविंग बीइंग होते हैं उससे you know many times ज्यादा, अगर आप one handful of handful of soil अगर आप उठाएं तो उसमें millions of micro organism including bacteria, virus और पता नहीं क्या क्या उसमें मौजूद होते हैं, जो सारे लिविंग होते हैं, लिविंग बीइंग्स होते हैं। तो इसलिए हम बोल सकते हैं, और वो हमेशा सॉइल को रिन्यू करने का काम करते रहते हैं नेचुरल तरीके से। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि सॉइल एक लिविंग सिस्टम है। और सॉइल लिविंग सिस्टम है तभी तो हम क्रॉप ग्रो कर पाते हैं, प्लांट ग्रो कर पाते हैं, ट्रीज ग्रो हो जाते हैं। और इन ट्रीज और प्लांट्स, आप लोगों को तो पता ही है कि इन ट्रीज और प्लांट्स को, को ताकत कहाँ से मिलती है, फूड कहाँ से मिलता है, सॉइल से ही तो मिलता है। कोई इनफर्टाइल सॉइल पे आप लगा दीजिए, जो डेड सॉइल है लगा दीजिए, क्रॉप लगाइए, प्लांट लगाइए, it will never grow, right. अगर ग्रोन अप आप लगाएंगे कोई प्लांट, विद इन टू और three days it will die, ठीक है। तो हमने सॉइल की इंपॉर्टेंस चार पॉइंट्स में देखी, ये भी हो गया। Next, soil takes millions of years to form up to a few centimetre, यानी इतनी सी सॉइल बनने में या इतनी सी सॉइल के फ्यू सेंटीमीटर सॉइल के फॉर्मेशन में मिलियंस ऑफ ईयर्स लगता है। अब सोचिए तो कितना इस, और हम लोगों ने उसे जो सॉइल बनी हुई उसे 200 100 ईयर में, आज़ादी के अभी 100 साल भी तो नहीं हुए, 100 ईयर में ही हम उसे सॉइल को कंजर्वेशन की बात होने लगी। तो फॉर्मेशन में इतना ज़्यादा टाइम लग रहा है और ख़राब करने में 60-70 ईयर्स में ही ख़राब हो जाती है। तो इसलिए भी सॉइल हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसकी सप्लाई, इसकी अवेलेबिलिटी बहुत ही लिमिटेड लिमिटेड है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, राइट। तो इसलिए भी सॉइल हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है और हमें इसे कंजर्व करना चाहिए। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है <clears throat> factors responsible for soil formation.
कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो सॉइल के बनने में हमारी हेल्प करते हैं और सॉइल बनती कैसे है, आइए देखते हैं। सो रिलीफ, पेरेंट रॉक और बेड रॉक पहले समझते हैं। रिलीफ, रिलीफ फीचर आप लोग जानते हैं, माउंटेन्स, माउंटेन्स होते हैं और भी ढेर सारी ऐसी ग्लेशियर्स भी हेल्प करते हैं सॉइल के फॉर्मेशन में, राइट। आइए आगे बढ़ते हैं। तो relief, parent rock, parent rock वो रॉक, पेरेंट रॉक और बेड रॉक वो रॉक होती है जो ओरिजिनली टूट टूट करके थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स में कभी विंड से, कभी रेन से, कभी टेम्परेचर की वजह से तो धीरे धीरे टूटती रहती है। और पेरेंट रॉक का बहुत बड़ा हाथ होता है कि हम उस पर्टिकुलर सॉइल को ब्लैक सॉइल बोलेंगे या फॉरेस्ट सॉइल बोलेंगे, राइट, क्योंकि ज़्यादातर पार्ट पेरेंट रॉक का ही होता है किसी सॉइल को बनने में, के बनने में। क्लाइमेट, जैसे हम लोगों ने क्लाइमेट की बात कर ही ली, क्लाइमेट बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि बहुत ज़्यादा सर्दी है, टू कोल्ड है, टू हॉट है, या बहुत ज़्यादा वहाँ पे रेन हो रही है, ये भी एक पार्ट प्ले करता है सॉइल के फॉर्मेशन में। तो हम लोगों ने रिलीफ देखा, हम लोगों ने पेरेंट रॉक और बेड रॉक देखा, क्लाइमेट देखा, वेजिटेशन, वेजिटेशन से ही तो सॉइल में ह्यूमस आती है। ये जो वेजिटेशन होता है, प्लांट्स एंड ट्रीज होते हैं, व्हेन दे डाई तो डिकम्पोज होकर के सॉइल में ही तो वो मिल जाते हैं, जिससे उनकी फर्टिलिटी बढ़ती है। तो जहां पे ज़्यादा वेजिटेशन होगा वहां पे सॉइल फर्टाइल हो जाएगी, right. And other forms of life and time are important factors in the formation of soil. तो हम लोग देखते हैं कितने फैक्टर्स हुए सॉइल को फॉर्म करने में। एक बार इसे देख लेते हैं। रिलीफ हो गया, पेरेंट रॉक और बेड रॉक हो गया, क्लाइमेट, वेजिटेशन, वेजिटेशन मतलब फॉरेस्ट या प्लांट एंड ट्रीज हो गया, and other forms of life. Other forms of life हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो गए जिन्हें हम नेकेड आई से देख नहीं सकते। आगे बढ़ते हैं। Various forces of nature such as changes in temperature, actions of running water, जैसा कि हम लोग अभी ऊपर देख चुके हैं, action of running water, wind and glaciers, wind and glaciers, activities of decomposers, जैसे अभी हम लोगों ने यहां पे देखा, other forms of life, decomposers भी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं सॉइल की फॉर्मेशन में। आप लोग इसे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये जो तीनों पॉइंट्स हैं, ये क्वेश्चन आता है कि describe the different factors which are responsible और which are helpful in the soil formation. So इन तीनों पॉइंट्स को आप लोग खूब अच्छे से समझ लीजिए एंड इसे लर्न कर लीजिए। तो तीसरा पॉइंट क्या है जो सॉइल फॉर्मेशन में हेल्प करती है? तीसरी पॉइंट है हमारी Chemical and organic changes, ये भी अभी हम पढ़ेंगे, जब सॉइल टाइप्स पढ़ेंगे तो उसमें भी हम देखेंगे उसकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, हर सॉइल की अलग अलग होती है। Which takes place in the soil. So chemical and chemical and organic changes which take place in the soil are equally important in the soil formation. Soil also consists of, ये देखिए ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब ह्यूमस हो गया। ह्यूमस क्या होता है? Dead plants, trees, birds, animals. आप देखिए कभी डेड बर्ड को देखिए, डिकम्पोजर दूसरे डिकम्पोजिशन की प्रोसेस शुरू हो जाती है दूसरे तीसरे दूसरे ही दिन, वो डिकम्पोज होकर कहाँ वो गायब हो जाती है। ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, डेड प्लांट, ट्रीज, इतनी कोई भी living being, when it when any living being dies, decomposers उसको डिकम्पोज करके सॉइल का पार्ट बना देते हैं। इससे सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है, बहुत ही जरूरी होता है ये हमारी सॉइल की फर्टिलिटी के लिए, right. So chemical and organic changes which take place in the soil equally important. Soil also consists of, please attention पे करिए, organic and inorganic materials. So these are the three factors responsible for the soil formation. तो इन तीनों को आप लोग खूब अच्छे से इसे लर्न कर लीजिए। Now will move to the next slide. I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आप लोग किस तरह का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं। Accordingly will try to do that kind of explanation only so that it helps you all. आइए देखते हैं next. So next slide talks about basis of soil classification. So basically हम सॉइल को किस बेसिस पे क्लासिफाई करते हैं, तो जो there are six there are six basis of classifying the soil. कैसे, आइए देखते हैं। पहला है factors responsible for soil formation. कभी कभी सॉइल फॉर्मेशन के लिए रिवर्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं, कभी सॉइल फॉर्मेशन के लिए अदर फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अभी हम लोग जब सॉइल टाइप्स पढ़ेंगे तो उसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। दूसरा colour, on the basis of colour भी, जैसे ब्लैक सॉइल हो गया, रेड एंड येलो सॉइल हो गई, on the basis of colour भी हम सॉइल को क्लासीफाई करते हैं। थिकनेस, थिकनेस का मतलब जो सॉइल के पार्टिकल्स हैं वो कोर्स हैं या फाइन हैं या और कोर्स से भी बड़े बड़े हैं, कंकर हैं, इसके बेसिस पे भी हम या इसके बेसिस पे हम सॉइल को you know classify करते हैं। थोड़ा सा हल्का सा समझ लेते हैं, आप लोगों को थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। जैसे आप लोगों ने बांगर यानी ओल्ड एलुवियल, खादर यानी न्यू एलुवियल। अब जो बांगर होती है उसमें कंकर नोड्यूल्स होते हैं, बड़े बड़े होते हैं वो, राइट, इसलिए उसकी फर्टिलिटी काफी कम होती है। लेकिन जो खादर होती है जिसमें फाइन पार्टिकल्स होते हैं, राइट, और वो काफी फर्टाइल होती है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा टेक्सचर। टेक्सचर से क्या मतलब है? टेक्सचर से मतलब होता है कि उस पर्टिकुलर सॉइल में सैंड, सिल्ट एंड क्ले किस प्रपोर्शन में मिले हुए हैं। जिस सॉइल में सैंड ज़्यादा होगा और सैंड का साइज काफ़ी बड़ा होगा, काफ़ी बड़ा होगा और सैंड खूब होगा और सिल्ट और क्ले काफ़ी कम या न के बराबर होगा, वो क्या हो गया? डेजर्ट हो गया। अब अलूवियल सॉइल जो है हमारी, जो नॉर्दर्न प्लेन्स में पाई जाती है, वो इतनी फर्टाइल क्यों होती है? क्योंकि उसमें ना सैंड, सिल्ट एंड क्ले का एक राइट प्रपोर्शन है फाइन पार्टिकल्स का, सैंड, सिल्ट एंड क्ले का, इसलिए बहुत फर्टाइल है। नेक्स्ट देखते हैं एज। जैसे अभी अभी हम लोग बातचीत कर रहे थे, अलूवियल सॉइल को अगर हम जो बांग, बांगर और खादर में डिवाइड करते हैं वो एज के हिसाब से ही तो है, on the basis of age. वहां पे डिटेल में पढ़ते हैं, पर I hope इतना समझ में आ गया होगा। एंड उसके बाद केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे भी हम सॉइल को क्लासिफाई करते हैं। केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज अभी हम लोग पढ़ेंगे। कुछ सॉइल में कैल्शियम कार्बोनेट होता है जैसे ब्लैक सॉइल में, कुछ में पोटाश होता है जैसे एलुवियम सॉइल, अलूवियल सॉइल में। आइए देखते हैं, अभी वहां पहुंचेंगे फिर डिटेल में करेंगे वो वाला टॉपिक। अब आ गया हमारा so basis of soil classification. तो ये सिक्स पॉइंट्स आप याद रखिए, सिक्स पॉइंट के बेसिस पे हम सॉइल को क्लासिफाई करते हैं। नाउ अब हमारा नेक्स्ट जो सेगमेंट है वो हमारा ये है classification of soil, right. Classification of soil, जिसमें आप लोग जानते हैं कि सॉइल सिक्स टाइप्स की होती है। अभी हम उसे देखेंगे, पहले देखते हैं क्या इसमें है। इस, इस वाले पॉइंट में इंडिया हैज अ वेरीड, ध्यान दीजिए, varied relief features and landforms. What do we mean by varied relief features and landform? इसका मतलब ये होता है relief features landform more और लेस सेम होते हैं। Relief features and landforms का मतलब होता है कहां कहां पे माउंटेन है, कहां पे प्लेन है, कहां पे प्लेट्यू है, कहां पे लेक है, कहां पे वैली है, राइट। उसके बाद climate, climatic region, climatic region का बेस्ट एग्जांपल हम लोग ले सकते हैं। राजस्थान ले लीजिए, टू हॉट है। लद्दाख रीजन ले लीजिए, टू कोल्ड है। एंड उसके बाद नॉर्थ ईस्ट ले लीजिए, खूब रेन होती है मेघालय एंड ऑल में, ठीक है। उसके बाद हमारा है वेजिटेशन टाइप। वेजिटेशन, तो इसमें टॉपिक क्या है? India has varied relief features, landforms, climatic realms और regions, vegetation types. Vegetation types means mountains पे अलग तरह के फॉरेस्ट होते हैं, प्लेट्यूज पे अलग तरह के फॉरेस्ट होते हैं एंड प्लेन एरियाज में अलग तरह के फॉरेस्ट होते हैं सब। And depending on that soil भी अलग अलग तरह की हो जाती है, क्योंकि आफ्टर ऑल ये जो प्लांट्स एंड ट्रीज या जो लिविंग बीइंग वाइल्ड एनिमल्स जो भी हैं, अलग अलग डिपेंडिंग ऑन अलग अलग प्लेसेस पे अलग अलग तरीके के होंगे। When they die after all they you know they are decomposed, उसी हिसाब से सॉइल की क्वालिटी बदल जाती है।
तो these have contributed in the development of various types of soil. जो वेरियस टाइप्स ऑफ सॉइल होती है वो क्यों, क्यों वेरियस टाइप्स की होती है? एक तो ये फैक्टर्स आप लोगों ने देखा था, और एक ये भी फैक्टर है, हर एरिया की सॉइल बदल जाएगी रिलीफ फीचर के हिसाब से। Land form, relief feature land form हो गया। एक मिनट, ये बहुत ही वेट, अब हम लोग देखते हैं तो क्या क्या है। पहला relief feature, relief feature land form एक ही है मोर और लेस। दूसरा है हमारा क्लाइमेटिक रीजन, और तीसरा हमारा वेजिटेशन टाइप, राइट। चलिए now will move to the next slide. No no before we move to the next slide हमें एक चीज़ और पढ़ लेनी है कि जो हम लोग सिक्स टाइप्स के सॉइल की बात कर रहे थे, तो कई बार होता है कि यार एक सॉइल याद आती है दूसरी भूल जाता है, या एग्जाम में जल्दी में होते हैं याद नहीं हो, हो पाता है। तो ना इसके लिए हम एक ट्रिक से याद करते हैं इसे कि जो Classification Of Soil है, सिक्स टाइप्स की हमारी जो सॉइल है उसको हम कैसे याद करेंगे, एक बार देखते हैं। इसको हम लोग याद कर सकते हैं Classification Of Soil को F A R far lab. अब आप लोग ये कर सकते हैं कि सर हम लोग पढ़ रहे हैं Geography, resourcesanddevelopment, आप लैब की बात कर रहे हैं। एक्चुअली ये लैब ना काफ़ी हेल्पफुल है, ये हमारी हेल्प करेगी। आइए देखिए, फार लैब की मदद से हम लोग Classification Of Soil अच्छे से याद कर सकते हैं। जहां पे, जहां पे एफ का मतलब क्या हुआ, एफ का मतलब हुआ forest soil, F O R E S T, forest soil. A का मतलब हुआ alluvial, alluvial, alluvial soil. R का मतलब हुआ red and yellow, red and yellow soil. L का मतलब हुआ लेटराइट, लेटराइट सॉइल। अब बचा हमारा ए एंड बी। ए का मतलब हुआ एरिड, जो ड्राई रीजन में पाया जाता है, राजस्थान, एरिड सॉइल। उसके बाद B, B means black, B for black, बचपन में आप लोगों ने बहुत पढ़ा होगा, B for black, B for boy. Please आप लोग इसको नोट कर लीजिए, आई होप ये हेल्पफुल होगा और definitely it will help you. Quickly आप लोग रिकॉल कर लेंगे फार लैब। अब आप लोग ये कर सकते हो सर ये बड़ा ही इलॉजिकल सा लग रहा है, फार लैब कैसे याद होगा? भाई देखो आप लोग टेंथ में हो, आप लोग साइंस के लैब में जाते हो, नाइन्थ में भी गए थे, एट्थ में भी गए थे, तो साइंस के हम लैब में जाते हैं तो लैब हो गया। आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हो कि आपकी जो क्लासरूम है जिसमें आप लोग रोज पढ़ते हो, वो आपकी क्लासरूम जो है, आपकी क्लासरूम से आपकी जो साइंस वाली लैब है वो काफी दूर है, यानी फार है। Far, F A R, far, far यानी दूर, और लैब, साइंस की लैब आपके क्लास से दूर है, तो क्या हो गया, far lab. And far lab is equal to classificationofsoil। 6 type से सॉइल हमारी कवर हो गई। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में मूव करते हैं, and our next slide is, अब हम लोगों ने फार लैब पढ़ ही लिया है, तो जैसा कि, अ, एनसीईआरटी में जो ऑर्डर है उसी ऑर्डर में हम लोग चलेंगे एंड हम लोग पढ़ेंगे अलूवियल सॉइल जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन में पाई जाती है। एंड आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि अलूवियल सॉइल 40% सबसे ज़्यादा अलूवियल सॉइल पाई जाती है, राइट, एंड सबसे ज़्यादा फर्टाइल भी होती है। आइए पढ़ते हैं इसके बारे में। So this means alluvial is the most widely spread and important soil. In terms of area बहुत ज़्यादा है और इंपॉर्टेंट है, जाहिर सी बात फर्टिलिटी ज़्यादा है तो इंपॉर्टेंट तो होगी ही। दूसरा है दीज हैव बीन डिपॉजिटेड। अब याद आ रहा है जो हम लोगों ने basis of classificationofsoil पढ़ा था कि सॉइल कि किस पर्टिकुलर सॉइल के फॉर्मेशन में कौन सा फैक्टर ज़्यादा रोल प्ले करता है, वही है। अब देखिए अलूवियल सॉइल के फॉर्मेशन में 3 रिवर्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, 3 रिवर्स उनकी tributaries. Alluvial soils have been deposited by 3 important Himalayan rivers systems. River systems इसे इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इन पर्टिकुलर रिवर्स के अलावा कुछ इनकी ट्राइब्यूटरीज भी हैं। अब इसे देख लीजिए, इंडस है, गंगा है एंड ब्रह्मपुत्रा है, राइट। अब देखिए जो इंडस रिवर सिस्टम है वो तो पाकिस्तान में डायरेक्ट यहां से एंटर कर जाती है, बट इंडस की एक ट्रिब्यूटरी है जो उसे बियास बोलते हैं, B E A S, Beas river, वो पंजाब से होके निकलती है यहां से। तो देखिए यहां पे भी अलूवियल सॉइल दिख रहा है आप लोगों को, ग्रीन अलूवियल सॉइल का एरिया एक बार हम लोग देख लेते हैं। अलूवियल सॉइल का एरिया ये रहा हमारा, देखिए नॉर्दर्न प्लेन्स, ये थोड़ा सा मैं अब आई होप आप लोगों को क्लियर दिख रहा है। ये हो गई गंगा एंड उसकी ट्राइब्यूटरीज ने जो हेल्प किया है, ये इधर भी जाती है।
अब यहाँ पे देखिए अब क्या होता है, गंगा रिवर आप लोग जानते हैं बांग्लादेश होकर के फिर बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। अब देखिए दूसरा, यहाँ से जो ब्रह्मपुत्रा रिवर निकलती है, ब्रह्मपुत्रा रिवर देखिए ये आसाम का जो प्लेन है, जिसको हम लोगों ने पढ़ा था कि आसाम के प्लेन का जो लैंड रिकॉर्ड है, टोटल लैंड किस, कौन सी लैंड किस काम में आती है, ये देखिए आस, आसाम का जो प्लेन है, राइट। एंड उसके बाद ये देखिए ग्रीन रीजन, ये देखो राजस्थान का इतना छोड़ करके, एरिड वाला रीजन छोड़ करके, ये देखिए ये सारा, ये सारा प्लेन लैंड है, थोड़ा सा यहाँ भी प्लेन है। आप लोग मैप को ध्यान से देखेंगे एनसीईआरटी में तो समझ में आ जाएगा। आइए हम लोग देखते हैं क्या क्या है। अब जैसे इन्होंने बोला, हम लोग ऑलरेडी कवर कर द एंटायर नॉर्दर्न प्लेन्स, ये हमारा पूरा, ये हमारा पूरा जो मैंने रेड से आ, मार्क कर दिया है, इसके अंदर ये नॉर्दर्न प्लेन्स ये हमारा हो गया। Entire northern plains are made of alluvial soil, right. अब देखते हैं कि नॉर्दर्न प्लेन्स के अलावा और कहां कहां अलूवियल सॉइल होती है। Alluvial soils also extend in Rajasthan and Gujarat, वो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। ये अपना, ये देखिए राजस्थान से होते हुए ही आई है, राजस्थान एंड गुजरात में भी है, इसके आप लोग याद कर सकते हैं। And alluvial soil is also found in the eastern coastal plains, eastern eastern coastal plain. दोस्तों ये रहा हमारा ईस्टर्न कोस्टल, एक बहुत पतली सी पट्टी है, बहुत पतली सी पट्टी, eastern coastal plain, particularly in the deltas of the Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri, right. अब डेल्टास, डेल्टा मतलब क्या होता है दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि जब किसी वाट मतलब बे ऑफ बंगाल में मिलने से पहले ये जो कृष्णा, कावेरी, गोदावरी और कृष्णा रिवर्स हैं, वो उनकी स्पीड काफ़ी स्लो हो जाती है और वहाँ ना कई चैनल्स बन जाते हैं, उनकी स्पीड काफ़ी स्लो हो जाती है। जो रिवर्स माउंटेन से जो अपने साथ जड़ी बूटियां एंड प्योर सॉयल लाती हैं, माउंटेन पर तो नहीं गंदगी या पोल्यूशन नहीं होता ना जितना हम लोग कर देते हैं प्लेन रीजन में, जो जहाँ पे हमारा इंटरफेरेंस है, जहाँ जिस प्लेसेस को हम यूज़ करते हैं। उसी तरह गंगा भी अपने साथ ढेर सारी अच्छी सॉयल, फर्टाइल सॉयल, जड़ी बूटियाँ एंड ये ढेर सारी चीज़ें लेके आती हैं, राइट। वो एकदम प्योर सॉयल होती है, ठीक है। तो deltas of the Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri rivers की जो डेल्टा होती है, बेसिकली आप लोग मैप में देखेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। ये एरिया उड़ीसा में महानदी हो गई, ठीक है ना, ये भी रीजन यहीं पे है, यहाँ से लेकर यहाँ के बीच में है ये चीज़ें, ठीक है। तो वो भी यहाँ पे भी प्लेन सॉयल मिलती है रिवर्स की वजह से। सो एक चीज़ हम लोगों ने देखा कि अलूवियल सॉयल के फॉर्मेशन में रिवर्स बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है, राइट। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, और ये सिक्स रिवर्स हैं, बेसिकली फोर साउथ में, थ्री उधर, टोटल सेवन, सेवन रिवर्स हैं, इसको हम लोग अच्छे से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा अभी हम लोग अलूवियल सॉइल के बारे में ही पढ़ाई कर रहे हैं। The alluvial soil consist of various alluvial soil consist of various proportions of sand, silt and clay. अब जैसे कि हम लोग पढ़ रहे थे टेक्सचर वाले में, राइट, अगर जब राइट प्रपोर्शन होता है सैंड, सिल्ट और क्ले का तो लैंड फर्टाइल होती है। जैसे अभी हम लोग प्रीवियस स्लाइड पे बात कर रहे थे, फर्स्ट स्लाइड पे, कि अगर मान लीजिए सैंड बहुत ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा, डेजर्ट बन जाएगा। इनका राइट प्रपोर्शन में होना, सॉइल में सैंड, सिल्ट और क्ले का राइट प्रपोर्शन में होना बहुत जरूरी होता है। तो हो गया various proportion of sand soil, इसका राइट राइट प्रपोर्शन में होता है, इसलिए अलूवियल सॉइल फर्टाइल है। As we move as we move inlands towards the river valleys, क्या होता है, soil particles appear somewhat bigger, somewhat bigger in size. ये किसकी बात कर रहा है, हम लोग पढ़े थे ना, आप लोगों को थोड़ा सा पीछे ले चलते हैं। देखिए हम लोगों ने ये पढ़ा था कि सॉइल का जब हम लोग क्लासिफिकेशन कर रहे थे, ये देखिए थिकनेस, हम लोगों ने थिकनेस की बात करी थी ना, अब वही चीज़ आ गई है एलुवियल में। तो देखते हैं ये जो हमारा ये जो ये वाला पॉइंट है वो तो टेक्सचर के बारे में बात कर रहा है। अब ये जो वाला पॉइंट है ये किसके बारे में बात कर रहा है, फाइननेस, कितना फाइन है या कितना कोर्स है soil particle. So as we move as we move inland towards the river valleys, soil particles appear somewhat bigger in size. एक तो ये हो गया। दूसरा इन द अपर, ये दोनों सॉइल पार्टिकल्स की बात कर रहे हैं, दोनों points. In the upper reaches of the river valley, वहां पे क्या होता है, near the near the place of the break of slope, यहां पे सॉइल्स आर कोर्स. एक जगह क्या है, सॉइल बिगर इन साइज है और दूसरी जगह बिगर इन साइज तो ठीक है, कोर्स वाला तो और भी। तो on the basis of particle कितने फाइन हैं या कितने बड़े हैं उसके बेसिस पे क्या होता है, such soils are more common in in piedmont plains such as Duars, Chauss and Terai. तो ये ये जो सारे पॉइंट्स हैं हमारे, ये तीनों पॉइंट एक ही बात की बात कर रहे हैं कि जो सॉइल है उसमें जो पार्टिकल्स हैं कितने कोर्स हैं या कितने साइज में बिगर है, राइट। थिकनेस की बात कर रहा है जो हम लोग क्लासिफिकेशन के टाइम पे पढ़े थे। नाउ नेक्स्ट है, apart from the size of their grains, grains और कंपोनेंट्स, यही तो है ग्रेन्स एंड कंपोनेंट्स, हम लोगों ने देखा ना, bigger in size and coarse in size, वही तो है।
उसके बेसिस पे हम लोगों ने देख लिया कि अपना दुआर्स हो गया, चौस हो गया, तेराई हो गया। इसके अलावा सॉइल को क्लासिफिकेशन, हम अलूवियल सॉइल का classification on the basis of age भी करते हैं, जिसमें बांगर एंड खादर आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, क्लास में पढ़ा होगा आपने, बांगर एंड खादर। आइए देखते हैं। So according to their age, alluvial soil को हमने एज के बेसिस पे भी क्लासीफाई किया है। Age alluvial soil can be classified into old alluvial. Old alluvial is known as Bangar and new alluvial is known as Khadar. अब जाहिर सी बात है, एक एक और पॉइंट आगे बढ़ते हैं, फिर एक्सप्लेनेशन हम लोग काफी अच्छे से समझ पाएंगे। देखते हैं जो बांगर सॉइल है has higher, please note, higher concentration of kankar nodules, बड़े बड़े कंकर के टुकड़े होते हैं इसमें। अब बड़े बड़े कंकर के टुकड़े हैं तो क्या होगा, ये फर्टाइल होगी बहुत, इन कंपैरिजन टू खादर कम होगी। Bangar soils has higher concentration of, higher concentration यानी सॉइल में जो उसका प्रपोर्शन है कंकर का, ये जो प्रपोर्शन की बात यहाँ कर रहा था, सैंड सिल्ट एंड क्ले, यहाँ तो सैंड सिल्ट क्ले की बात कर ले, बट यहाँ पे तो कंकर है, कंकर तो बहुत बड़ा होता है, तो कंकर नोड्यूल्स देन द खादर। एक्चुअली खादर में क्या है, खादर में फाइन पार्टिकल्स होते, देखिए देखिए khadar has more more fine particles and is more fertile than the Bangar. इसको समझते हैं, बहुत ही ईजी है। देखिए सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि जो बांगर है वो क्या है, ओल्ड एलुवियल सॉइल है। ओल्ड मतलब थोड़ा सा समझने के लिए, ओल्ड है तो उसकी फर्टिलिटी भी, जैसे अब ये नहीं मैं बोलूँगा कि ओल्ड लोगों की फर्टिलिटी, बट ओल्ड लोगों में उतनी एनर्जी कंपेरेटिवली नहीं होती जितनी यंग लोगों में होती है। तो जो खादर है वो यंग सॉइल है तो उसकी फर्टिलिटी ज़्यादा है, और जो ओल्ड एलुवियल है, जो हमारी बांगर है, वो ओल्ड है तो उसमें उतनी फर्टिलिटी नहीं होती। बट इसका केवल समझने के लिए हम लोग ऐसा कर रहे हैं, बट असल रीज़न क्या है कि उसमें जो बांगर है, केवल याद करने के लिए कि ओल्ड है तो उसमें लेस फर्टिलिटी हो गई, एंड जो खादर है यंग है तो उसमें ज़्यादा फर्टिलिटी हो गई। ज़्यादा कंफ्यूजन होते ना आप लोगों को लर्न करते समय, तो ऐसे हम लोग इसे याद कर सकते हैं। ओल्ड है तो वो लेस फर्टाइल है एंड यंग है तो ज़्यादा फर्टाइल है। जैसे आप लोग यंग हो, देखो कितने एनर्जेटिक रहते हो, कभी थकते ही नहीं हो, राइट। तो ये क्लियर हो गया हमारा। तो इस तरीके से हम इसे याद कर सकते हैं। Now we'll move to the next slide, and next है हमारा it talks about alluvial soil as a whole. Alluvial soil as a whole are very fertile, जानते हैं हम इसे पहले से ही। मोस्टली these soils contain, आ गया इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, mostly these soils contain adequate proportion of potash phosphoric acid and lime. पूछा जाता है, इस पे क्वेश्चन बनता है कि name the soil which is rich in lime, potash and phosphoric acid. One marker बनता है, तो प्लीज़ आप लोग इस पर अटेंशन दीजिए। अब याद आ रहा है जो सॉइल क्लासिफिकेशन, सॉइल क्लासिफिकेशन का एक बेसिस था ना हम लोगों का, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल रहा ये वाला, ठीक है। So adequate proportion of potash, phosphoric acid and lime which are ideal for growth of कौन कौन सी क्रॉप, अलूवियल सॉइल। क्वेश्चन देखिए, जो सॉइल वाला टॉपिक है हमारा किस तरह से क्वेश्चन होता है, मेनली तीन चार क्वेश्चन आते हैं। पहला features of, describe the features of alluvial soil, ये आ सकता है। दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि कौन कौन सी क्रॉप ग्रो होती है। तीसरा क्वेश्चन मोस्टली ये आता है कि ये पर कोई अलूवियल सॉइल किन किन एरियाज में पाई जाती है, ठीक है। तो यही मेन तीन क्वेश्चन बनते हैं। आइए देखते हैं फिर। तो इसमें एडिक्वेट प्रपोर्शन ऑफ पोटास है, फॉस्फोरिक एसिड है, लाइम है। उसके बाद it is ideal for the growth of sugar cane, इसमें बहुत अच्छा होता है, पैडी, राइस, वीट, roti and other cereals and pulse, pulse crops. पहले इसका पहला वाला पॉइंट समझते हैं, जो potash, phosphoric acid and lime, इसको याद करने की एक ट्रिक है, आ, क्योंकि आप, आप में से कुछ लोगों को ये थोड़ा सा याद रखना, मेमोरी में रिटेन करना आ, थोड़ा सा चैलेंजिंग लगता है, तो इसको हम लोग ना ऐसे याद कर सकते हैं, potash, phosphoric acid and lime को, इसको हम लोग ऐसे याद रख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग पी पल, पीपल, पीपल या पीपाल, देख लो जैसा आप लोगों को सही लगे। Where P is for potash and P and A for phosphoric acid and L is from, L is for lime. तो पीपल करके आप लोग याद कर सकते हैं, राइट। अब दूसरा ये कैसे याद रहेगा कि अलूवियल सॉइल में हम क्या-क्या ग्रो करते हैं, वो भी बहुत ही इजी है। हम लोग ज्यादातर खाने में क्या खाते हैं, रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, दाल खाते हैं, राइट। प्रोटीन मिलता है ना दाल से, राइट, ये खाते ही हैं। इसको ऐसे समझ लेते हैं, दाल चावल रोटी के एग्जाम्पल से हम याद करें, हालांकि हम लोग खाते सब्जी भी हैं, बट अभी थोड़ा सा समझने के लिए ना ऐसा करते हैं। तो दाल चावल रोटी हम लोग रोज खाते हैं, तो दाल मीन्स क्या हो गया, पल्सेस, चावल मीन्स क्या हो गया, पैडी, पैडी से राइस आता है आप जानते हैं, एंड वीट यानी रोटी हो गई। तो हमारा दाल चावल रोटी। अब खाना खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए राइट, शुगर आ गया अपने आप। इस तरीके से हम इसे याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, due to high fertility regions of alluvial soils are intensively cultivated. यहां पे खूब खेती होती है, क्यों? क्योंकि इनपुट कॉस्ट कम है, आउटपुट कॉस्ट बहुत ज्यादा है और टेरेन अच्छा है, यानी ऊबड़ खाबड़ नहीं है, इरिगेशन फैसिलिटीज भी है, रिवर्स भी हैं एंड ट्यूबवेल्स वगैरह भी हैं, ग्राउंड वाटर टेबल भी बहुत नीचे नहीं है ज्यादातर एरियाज में। तो इंटेंसिवली कल्टीवेशन एंड खूब खेती होती है एंड डेंसली पॉपुलेटेड। इसका बेस्ट एग्जांपल है उत्तर प्रदेश, बिहार। उत्तर प्रदेश फर्स्ट एग्जांपल होगा, बिहार सेकेंडरी हो जाएगा, ठीक है। तो जो अलुवियल सॉइल जहां पे है मोस्टली वो डेंसली पॉपुलेटेड होता है और वहां पे खूब एग्रीकल्चर इंटेंसिवली की जाती है, राइट। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब यही अलुवियल सॉइल अगर ड्राई रीजन में होगी, राजस्थान में है थोड़ी सी अलुवियल सॉइल, हम लोग अभी मैप में देख रहे थे, तो soils in the drier areas are more alkaline. Dry है इसे एल्केलाइन है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन है it can be productive after proper treatment and irrigation. जो अलुवियल सॉइल है ड्रायर रीजन में, उसमें एल्कलाइनिटी बढ़ जाती है, तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाए एंड इरिगेशन की फैसिलिटी करा जाए तो उसको भी हम अच्छे से, बेसिकली राजस्थान के बारे में बात कर रहा है, तो उसको हम अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं, क्रॉप ग्रो कर सकते हैं। चलिए, हमारा जो अलुवियल सॉइल का टॉपिक था वो खत्म हुआ, राइट। आप लोग फार लैब को याद रखना, काफ़ी यूजफुल है, और आप लोग पीपल को भी याद रखना, वो भी काफ़ी हेल्प करेगा, राइट। आइए अब हम लोग ब्लैक सॉइल को अच्छे से पढ़ते हैं। सो ब्लैक सॉइल में क्या क्या है समझते हैं हम लोग। हम्म, तो basically black soil, black soils are black in colour. On the basis of colour हम लोगों ने पढ़ा था ना, on the basis of colour भी सॉइल को क्लासीफाई करते हैं, जहां पे सिक्स टाइप की क्लासिफिकेशन थी, तो देख लीजिए कलर के बेसिस पे ब्लैक सॉइल हो गया। And are also known as regur soil. And actually black soil के तीन नाम हैं, क्वेश्चन भी आता है कि black soil is also known as, so please आप लोग इसे याद रखिए, ब्लैक सॉइल को रेगर सॉइल के नाम से भी जानते हैं, उसे ब्लैक कॉटन सॉइल के नाम से भी जानते हैं। आइए देखते हैं। So black in colour and are also known as regur soil. Black soil is ideal for, बहुत क्वेश्चन आता है, आइडियल फॉर ग्रोइंग कॉटन, याद रख लीजिए क्वेश्चन आएगा पक्का, ब्लैक खूब आता है। Black soil is ideal for growing cotton and is also known as black cotton soil. तो आप लोगों को तीनों नाम याद ही हो गए होंगे, है ना, black cotton soil, black soil and regur soil. अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, it is believed that climatic conditions along with the parent rock material are the important factors for the formation of black soil. दोस्तों हम लोगों ने जब जो सिक्स टाइप्स की हम लोगों ने क्लासिफिकेशन पढ़ रहे थे, सॉइल को क्लासीफाई करने का सिक्स बेसिस पढ़ रहे थे, तो उसमें हम लोगों ने पढ़ा था ना कि हर पर्टिकुलर सॉइल के फॉर्मेशन में एक मेजर फैक्टर होता है। जैसे एलुवियल में हम लोग देख, एलुवियल सॉइल के फॉर्मेशन में हम लोगों ने क्या देखा, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी। तो अलूवियल सॉइल के फॉर्मेशन में रिवर्स का बहुत बड़ा हाथ था, लेकिन ब्लैक सॉइल के फॉर्मेशन में किसका मेजर कंट्रीब्यूशन है? Climatic conditions and parent rock material. ठीक है, I hope आप लोग रिलेट कर पा रहे हैं। Now next point है इसमें, ब्लैक सॉइल में ही हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, black this type of soil is typical, ध्यान दीजिए इस पे क्वेश्चन आता है, आता है typical of the Deccan trap region spread over north west Deccan plateau and is made up of lava flows. देख लीजिए, ये है हमारा रेड एंड सॉरी ये है हमारा ब्लैक सॉइल का एरिया। I hope आप लोगों को क्लियर दिख रहा है, एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है, प्लीज़ इसे ध्यान से देखें। ये देखिए यहाँ पे जो हमारे रिवर्स हैं, ये देखिए अभी हम ये पॉइंट पढ़ने वाले हैं। ये जो एरिया है हमारा ब्लैक सॉइल का है। So they cover the plateaus of Maharashtra, Saurashtra, Maharashtra, Saurashtra, Malwa, Madhya Pradesh and Chhattisgarh. ये हो गया। Extend in the south east direction, ये देखिए यहां पे एक्सटेंड हुआ, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में एक्सटेंड हुआ है along the Godavari and Krishna. ये गोदावरी का हो गया, ये कृष्णा का हो गया, राइट। तो ये हो गया हमारा एक्सपेंस। ये भी हमें याद रखना होता है कि कौन सी सॉइल किस किस रीजन में पाई जाती है, राइट। आगे बढ़ते हैं। The black soil are made up of extremely fine, हम लोगों ने उसमें पढ़ा था ना थिकनेस में, एक्सट्रीमली फाइन, बहुत ही, और मैदे, देखिए मैदा जो होता है, मैदा आप लोग जानते होंगे वीट से ही बनता है, जिसका समोसा बनता है, गुजिया भी बनती है, राइट। एक्सट्रीमली फाइन होता है, तो उसमें जो इसके फायदे भी हैं, इसका नुकसान भी है। एक्सट्रीमली फाइन होता है। केवल मैंने ब्लैक सॉइल को समझाने के लिए आप लोगों को मैदा का एग्जांपल दिया। आइए देखते हैं इसमें आगे क्या है। तो the black soils are made up of extremely fine particles. ये क्ले मटेरियल होता है। क्ले, देखिए क्ले को किसी भी शेप में आप मोल्ड कर सकते हैं, हो जाता है। वो क्यों पॉसिबल होता है? क्योंकि एक्सट्रीमली फाइन पार्टिकल होता है। आगे देखते हैं, ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Black soils are well known, question आता है इस पे, well known for their capacity to hold moisture, क्योंकि ये पोरस नहीं होती। Black soil extremely fine particle से बनी होती है, सारे पार्टिकल एक दूसरे से बहुत चिपके रहते हैं, तो वाटर का इवापोरेशन उतनी जल्दी नहीं हो पाता, पोरस नहीं होते, इसमें छेद नहीं होते, अगर होते भी हैं तो in comparison to other soil काफ़ी कम होते हैं। तो इसकी वाटर रिटेंशन, मॉइस्चर को रिटेंशन की कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। इसे जरूर याद करिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। In addition they are rich in soil nutrients. Alluvial हम लोगों ने याद किया था ना, people, potash, phosphoric acid, lime. अब देखिए केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज, अब इसमें देखते हैं सॉइल न्यूट्रिएंट कौन कौन सा है। कैल्शियम कार्बोनेट है, मैग्नीशियम है, पोटास एंड लाइम। अब देखिए अलूवियल सॉइल से कौन कौन सा कॉमन है, potash and lime alluvial soil में भी था, इसमें भी है। इस तरीके से याद कर सकते हैं आप लोग। <clears throat> इसमें नया क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। बट <clears throat> जो ये देखिए ये वाले सॉइल फॉस्फोरिक, इस पे भी बहुत क्वेश्चन बनता है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। मतलब ये दोनों पॉइंट्स इसको तो आप लोग मतलब दिमाग में बिठा ही लीजिए, हाईली इंपॉर्टेंट है। अब एक क्वेश्चन आता है, बोर्ड के एग्जाम में आया भी है कि कौन सी सॉइल है which soil lacks phosphoric content, तो ये हो गया हमारा ब्लैक सॉइल लैक करती है, जबकि एलुवियल में हम लोग हम लोगों ने देखा था ना फॉस्फोरिक कंटेंट होता है, बट ये लैक करती है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिए। नेक्स्ट है हमारा, बेसिकली मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ, ये तो हो गया, पहले खत्म करते हैं फिर बताता हूँ। दे डेवलप, यानी ब्लैक सॉइल डेवलप क्रैक्स, आपकी बुक में दिया हुआ है, जब ये सूख जाती है तो अलग अलग शेप बन जाता है, एकदम क्रैक, मोटे मोटे क्रैक पड़ जाते हैं। They develop crack during hot weather which helps the which helps the proper aeration of the soil. अरे भैया, एयर, सॉइल को भी एयर की जरूरत पड़ती है, एयर केवल हम लोगों के लिए ही नहीं जरूरी होती है, सॉइल को भी एयर की जरूरत पड़ती है। अब जो बड़े बड़े क्रैक्स पड़ जाते हैं तो सॉइल का एरेशन हो जाता है, which is healthy for soil, right. अब देखिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग बात कर रहे थे, लास्ट वाला पॉइंट बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं किसमें ये पॉइंट्स को पहले समझ लेते हैं अच्छे से, समझ तो चुके हैं, पहले इसे मार्क कर लेते हैं। ये जो हमारे कितने पॉइंट हो गए, पांच, ये जो हमारे फाइव पॉइंट्स हैं ये हाईली इंपॉर्टेंट है, इसे मैं मार्क कर दे रहा हूं, ये हाईली इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग अच्छे से कर लीजिए। एंड दिस टॉक्स अबाउट, ये जो दो पॉइंट्स हैं ये बात करते हैं कि ब्लैक सॉइल का एक्सपेंस क्या है, कहाँ कहाँ मिलती है ब्लैक सॉइल। सो प्लीज इसे खूब बढ़िया करिए आप लोग। अब इसका ब्लैक सॉइल का जो लास्ट पॉइंट है वो रहा ये कि ब्लैक सॉइल्स आर स्टिकी, ये तो हमें पता है क्यों, क्योंकि क्ले से बनी है, एक्सट्रीमली फाइन पार्टिकल है। व्हेन वेट, जब ये वेट होती है स्टिकी होती है, चिपचिपी हो जाती है। आई होप आप लोग समझ रहे हैं। And difficult to work on unless tilled immediately after the first shower. बारिश होने के तुरंत बाद इसको टिलिंग यानी इसकी जुताई करनी बहुत जरूरी हो जाती है, चाहे हल बैल से करिए, अब तो हल बैल का ज़माना नहीं रहा, टेक्नोलॉजिकली हम लोग एडवांस हो गए हैं, ट्रैक्टर से करिए, डिपेंडिंग ऑन यू नो कि किस कौन सा फार्मर क्या अफोर्ड कर सकता है। फर्स्ट शावर और ड्यूरिंग प्री मानसून पीरियड, यानी बारिश होने के बाद तुरंत इसकी जुताई जरूरी हो जाए ताकि एयरेशन हो सके अच्छे से, नहीं तो फिर वो बहुत ही हार्ड हो जाएगी, क्ले होती है ना बहुत हार्ड हो जाएगी, देन बहुत दिक्कत होगी। ठीक है, सो हम लोगों ने ये देख ही लिया कि ब्लैक सॉइल का एरिया कौन कौन सा है। एन इसमें अब, अब मुझे नहीं समझ में आ रहा आप लोगों को क्लियर दिख रहा है कि नहीं, बट एन सी ई आर टी की बुक से देख लीजिए। ब्लैक सॉइल का देखिए एक्सटेंट यहाँ तक आया है, यहाँ तक है, ये हमारी रिवर्स की वजह से। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, बेसिकली सॉइल का ही है। नेक्स्ट में हम लोग पढ़ने वाले हैं आज रेड एंड येलो सॉइल। हम लोगों ने कलर की बात की थी, कलर के बेसिस पे ब्लैक सॉइल हो गई। हम लोगों ने कलर की बात की थी एंड कलर के बेसिस पे हमारा रेड एंड येलो सॉइल हो गया। So red and yellow soil देखते हैं ये कहाँ पाई जाती है। रेड सॉइल डेवलप्स ऑन, काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, on crystalline igneous rocks. Crystalline igneous rock, rock के बारे में आप लोगों ने जूनियर क्लासेस में पढ़ा ही है, तो आई होप आप लोगों को पता ही है, इग्नियस मेटामॉर्फिक रॉक ये सब। In areas of low rainfall in the eastern and southern parts of the Deccan plateau. Deccan plateau हमारा कौन सा है, ये देखिए, ये वाला रीजन आपको पता है कि डेक्कन प्लेटू वाला रीजन होता है। ठीक है, तो ईस्टर्न ये रहा, रेड एंड येलो सॉइल का रीजन ये रहा, एंड ये भी रहा रेड एंड राइट। <clears throat> तो red and yellow soil eastern, eastern and southern, southern, eastern and southern parts of the Deccan plateau. तो दीज आर द प्लेसेस जहाँ पे रेड सॉइल का एक्सपेंस है या रेड सॉइल पाई जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Now yellow and red soils are also found in parts of Odisha, Chhattisgarh, southern parts of the middle Ganga plain and along the Piedmont zone of the Western Ghat. ये देखिए बहुत पतली सी लाइन है, ये देखिए बहुत पतली, ये देखो वेस्टर्न घाट ये रहा हमारा, और इसे ईस्टर्न घाट बोलते हैं, आप लोग जानते हैं, जहाँ पे बहुत पतली पट्टी में प्लेन पाया जाता है, प्लेन, राइट। <clears throat> प्लेन पाया जाता है मतलब प्लेन बेसिकली अलूवियल सॉइल पाई जाती है। <clears throat> दीज सॉइल्स डेवलप अ, अब ये ये दोनों पॉइंट हाईली इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन बनता है, बोर्ड में क्वेश्चन आए भी हैं। दीज सॉइल्स यानी red and yellow soils develop a reddish colour. कब रेडिश कलर डेवलप करेगी? These soils develop reddish colour due to diffusion of iron. Due to diffusion of iron ये रेड हो जाती है in crystalline and metamorphic rocks. So red soil red क्यों हो जाती है? Due to diffusion of iron, right. अब लास्ट पॉइंट जो है, अब ये रेड सॉइल येलो कब दिखती है? जब खूब ये गीली रहती है, इसमें पानी खूब रहता है। जब ये हाइड्रेटेड फॉर्म में होती है तो येलो होती है, और जब डिफ्यूजन ऑफ आयरन इसमें होता है तो ये रेड कलर की दिखती है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। एंड दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.